So friends, आज की जो हमारे नसरी है, यहां से आपको flowering plant मिलेगे 20 रूपीज से, indoor plant 30 रूपीज से इनके पासमें आपको succulent and cactus plant भि मिल जाते हैं इनके पास में और भी बहुत सारी different varieties है plants की अगर आप इनको बताते हो कि हमारा video देख के आप इनके पास गय हो तो ये आपको देंगे 10% instant discount जो भी amount होगा उस पे मिलेगा 10% discount So friends, आज हम विजिट करने वाले Sunvi Garden Nursery को Sunvi Garden Nursery एक बहुती बड़ी नसरी है यहाँ पे आपको gardening related सभी चीजे मिल जाती है चलिए तो just एक overview में आपको दिखाता हूँ Sunvi Garden Nursery का Sunvi Garden Nursery में से आप flowering plant बाई कर सकते हो just around 20 रुपीज आप देख सकते हो कि इनके पास में कितने सारी flowering plant के वराइटीज है इनके पास में 50 से भी ज़्यादा flowering plant के वराइटीज है जिसमें की seasonal flowering plant, permanent flowering plant और creeper flowering plant आते है Sunvi Garden Nursery में से आप wholesale और retail में भी बाई कर सकते हो या retail में किसी में भी बाई किजिए और बताइए कि हमारा वीडियो देखके आप उनके पास में गए हो तो आपको 10% discount जो भी amount होगा उसपे मिल जाएगा अगर आप ज़्यादा quantity में plants बाई करते हो तो ये आपको home delivery भी provide करेंगे इनके पास में आपको hanging pots भी मिल जाते है जो कि बहुत सारी different varieties के plants है वसी के साथ में इंडो plants मिल जाते है जो कि आप बाई कर सकते हो just in 30 रुपीज इनके पास में कुछ colorful वाले इंडो plants भी है जो कि आप shade में रख सकते हो जैसे कि इनों ने रखे हुए है के पास में आपको बड़े size में इंडो plants भी देखने को मिल जाते है जो कि office वगरे में रखने के लिए यूज में आते है Sanwi garden nursery नाकपूर में की one of the best plant nursery है इनके हाँ पे बहुत सारी different varieties के plants है उसी के साथ पे price भी reasonable है अगर इनके हाँ का plant का collection आपको पसंद आया और आपको buy कर रहे है तो देए गए address पे हम इनको visit कर सकते हो otherwise उनके mobile number पे आप उनसे directly contact कर सकते हो शेवन्ती के plant आप यहाँ से buy कर सकते हो just from 20 rupees शेवन्ती plant में बहुत सारी different colors है इनके पास में उसी के साथ में बहुत सारी different varieties भी है यह वाला जो plant है spider plant है जो कि एक बहुती बढ़िया सा इंडो plant है आपको भी लगए just in 30 rupees वो भी pot के साथ यह एक बहुती अच्छी सी deal है आप यहाँ से इसको buy कर सकते हो यह coleus के plants है coleus plant की बहुत सारी different varieties है इनके पास में आप यहाँ से buy कर सकते हो just from 60 rupees इतनी सारी coleus plant के different varieties different color में शायद ही आपने कहीं पे देखी होगी coleus plant lovers के लिए यह वाली nursery one of the best nursery होगी क्योंकि इतनी सारी varieties शायद ही उनको कहीं पे मिलेगी coleus के जो plants होते हैं उनको bright light की requirement होती है तबी इनके जो पत्ते के color है वो ऐसे ही maintain रहेगे आपको recommend करता हूँ यह plants यहाँ से buy करने के लिए क्योंकि बहुत सारी unique varieties है इनके पास में coleus में इनके पास में आपको बहुत सारी different shapes के succulent plant देखने को मिलते हैं जो कि आप buy कर सकते हो just from 100 rupees इतने सारे different shape के succulent plant आपने शायद ही कई देखे हो गए cactus plant lovers के लिए भी यहाँ पे बहुत ही प्यारा सा cactus plant का collection है अगर आपको पसंद आता है तो आप buy कर सकते हो not only green color इनके पास में different colors में भी cactus के plants available है यह देखिए red color में है pink color में है white color में है पेंजी के plants की भी बहुत सारी different varieties इनके पास में one by one सभी में आपको शो करना चाहूंगा बहुत सारी different colors में आपको definitely पसंद आएगे पेंजी के plants को अगर आप अच्छे से grow करना चाते हो तो कम से कम थोड़ा सा तो भी इसको sunlight मिलना चाहिए तब ही यह जो plant से अच्छे से grow होगे पेंजी का जो plant होता है वो एक winter flowering plant है winter और late summer तक के आपको अच्छे से flower देगा उसके बाद में यह plant जनरली survive नहीं कर पाते है यह dianthus plant की varieties है यह भी एक winter flowering plant है इसमें भी बहुत सारी different varieties है इनके पास में जनरली आपको इसमें red, pink, white colors देखने को मिलता है यह plant भी winter में अच्छे से grow होता है उसके से अपमें late summer तक के आपको अच्छे से flowers देते रहेगा इसमें आपको seeds भी मिलते है जो कि आप preserve करके रख सकते हो next winter के लिए इन plants को भी आप seeds से very easily grow कर सकते हो यह जो plant यह zinia plant की varieties है जो कि एक plant मिलेगा आपको 20 rupees में यह winter flowering plant है इसमें भी बहुत सारी different varieties आपको मिल जाती है winter और early summer में आपको यह flowers देगा यह वाला जो plant यह pitonia के plants है जो कि एक plant आप बाई कर सकते हो 20 rupees में यह one of the best winter flowering plant है क्योंकि इस plant को आप hanging basket में या normal pot में कहीं पे भी grow कर सकते हो इसका जो plant होता है वो छोटा होता है और इसके जो flowers होते वो बड़े होते करके दिखने में यह बहुती प्यारा दिखता है और यह winter में और late summer में आपको बहुती बढ़िया सा flowering देगा एक ही plant रहेगा और आपको बहुत सारे flowers देगा यह जो plant है इसमें seeds भी generate होते है जिससे की आप नया plant develop कर सकते हो यह वले जो plant है यह impatient plant की varieties है इसमें भी बहुत सारे different colors है इन के पास में जो भी आपको पसंद आता है आप वो buy कर सकते हो just in 20 रुपीज यह ऐसा plant है जिसको की आप कम light वाले area में रखोगे तो भी इसको flowering होते रहता है यह calendula plant की varieties है जो की एक winter flowering plant है आपको मिलेगा just in 20 रुपीज इसमें एक ही color option आपको मिलता है लेकिन इसके flowers दिखने में बहुत ही प्यारे दिखते है यह वाले जो plant यह गजनिया plant की varieties है जो की एक plant मिलेगा आपको 20 रुपीज में यह एक winter flowering plant है और इसमें भी बहुत सारे color options आपको मिल जाते है यह वाले जो plant यह दहिलिया plant की miniature varieties है यह एक plant मिलेगा आपको 50 रुपीज में वो भी pot के साथ और यह वाले जो plant देख रहे हो आप 76 plant की varieties है इसमें थोड़ी सी बड़े बैग में बड़ी वाली varieties है जो की आपको मिलेगी 50 रुपीज में में भी आपको बहुत सारे color options मिल जाते हैं वन बाई वन सभी मैं आपको शो करने की कोशिश करता हूँ बड़े बैग में बड़ा plant होने के वज़े से इसका जो price है वो 50 रुपीज है छोटे वाले आपको 20 रुपीज में मिल जाते हैं 76 प्लांट में इतने सारे different colors शायद ही आपको कहीं पर मिलेंगे हिबिसकस याने जासवन प्लांट की इनके पास में बहुत सारे different varieties है बहुत सारे different colors में ये एक permanent flowering plant है आप इनके आपसे बाई कर सकते हो just in 60 रुपीज अगर आप इसको बड़े pot में लगा होगे तो आपको effect अच्छा मिलेगा ये वाले जो plant है ये plant आपको मिलेगा 80 रुपीज में ये भी एक permanent flowering plant है और दिखने में बहुत ही प्यारा दिखता है another permanent flowering plant याने कलनचु के plants जो की बहुत सारे different colors में इनके पास में available है अगर छोटे pot में लोगे तो आपको मिलेगा 100 रुपीज with pot और बड़ा लोगे तो आपको मिलेगा 150 रुपीज with pot ये ऐसे flowering plant है जो की कम light वाले एरिया में रहके भी आपको बहुत ही अच्छा सा flower देते रहेंगे calorie में रखने के लिए one of the best plant है ये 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 भी एक permanent flowering plant है इसे बोलते है पेंटर्स ये आपको मिल जाता है 80 रुपीज में वो भी pot के साथ में एक बार अगर आप इस plant को लगा देते हो तो ये plant बहुत बढ़ा होता है और इसे के साथ में इसे बहुत सारा flowering भी होता है king of permanent flowering plant याने rose के plants वो भी इनके पास में बहुत सारी different colors में available है इंडो plant में इनके पास में singonium plant की बहुत सारी different varieties available है जो कि आप buy कर सकते हो just from 60 रुपीज ये plant एक बहुती बढ़िया सा इंडो plant है आप इसको पानी में भी ग्रो कर सकते हो और pot में तो ये दिखने में बहुती प्यारा दिखता है देख सकते हो आप कि ये pot के साथ में मिलेगा आपको 60 रुपीज में इस singonium plant के another variety आप देख सकते हो इनके पास में बहुत सारी different varieties है singonium plant की singonium के plants ऐसे plants होते हैं जो कि आप indoor में, outdoor में कहीं पे भी grow कर सकते हो कोई problem नहीं है आप इसको soil में, water में कहीं पे भी grow कर सकते हो अगर आप ये वाले singonium के plant polythin bag में अगर buy करोगे तो आपको मिलेगे just in 40 रुपीज 40 रुपीज में singonium के plants आपको शायद ही कहीं पे मिलेगे लेकिन सान्वी garden nursery में आपको definitely मिलेगे इसको आप कहीं पे भी grow कर सकते हो पोट में, hanging basket में, water में subscribe fishes and plants so you can see our upcoming videos another indoor plant, earlier plant की variegated variety है आपको मिलेगे 80 रुपीज में पोट के साथ में और भी plant से इनके पास में ये देखिए जो भी plant आपको पसंद आता है आप वो यहाँ से बाई कर सकते हो ये वाला जो plant है, ये plant भी आप indoor में रख सकते हो पेपर उमिया plant की variegated है, 100 रुपीज में पोट के साथ में नॉर्मल वाली variegated कोई भी भाई किजिए पोट के साथ में plant मिलेगा 100 रुपीज में ये भी एक plant indoor plant है, जो कि आप आपके घर के अंदर में grow कर सकते हो दिखने में बहुत ही unique और बहुत ही प्यारा plant दिखता ही है ये plant आप भाई कर सकते हो, 100 रुपीज में वो भी पोट के साथ इसको आप hanging basket में भी grow कर सकते हो, easily grow हो जाता है ये इनके पास में और भी बहुत सारी different varieties है इंडो plants में one by one सभी में आपको just एक overview दिखा देता हूँ सभी plants को अगर हम cover करना चाहे तो ये वीडियो बहुत जादा बढ़ा हो जाएगा उसके वज़े से हम सभी को cover नहीं करने वाले हम सीप दिखा रहे आपको कि ये type के इंडो plants भी इनके पास में available है इनके पास में आपको बड़े size में इंडो plants भी मिल जाते है जो कि आप आपके office में वगर रखने के लिए use कर सकते हो जैसे कि ये rubber plant की varieties है, fiddle leaf की varieties है उसके साथ में इनके पास में monster plants की भी varieties है जो कि आप आपके office में घर के interest पे रख सकते हो इनके पास में snake plants भी है जो कि एक बहुती बड़िया सा इंडो plant माना जाता है नासा का कहना है कि ये plant 24x7 oxygen प्रोडूस करता है snake plant बहुत ज़्यादा demand में है आजकल as a इंडो plant अगर आप इनके आप से snake plant भाई करना चाहोगे तो आपको एक plant अचाखा सा बड़ा वाला मिल जाएगा 150 रूपीज में वो भी pot के साथ इस plant को आप आपके घर में, hall में, bedroom में भी रख सकते हो इनके पास में bonsai plants की भी बहुत सारी different varieties है जो भी आपको पसंद आती है आप वो buy कर सकते हो इनका जो प्राइस है वो स्टार्ट होता है 500 रूपीस से इनके पास में आपको fruit plant की different varieties भी मिल जाती है अगर आपको hybrid चे तो hybrid भी मिलेगा अगर normal वाली varieties चे तो वो भी मिल जाएगी इनके पास में आपको vegetable plant की बहुत सारी different varieties मिल जाती है जैसे की brinjal, chili, tomato इस जैसी बहुत सारी different varieties है vegetable में भी अपर आप देख सकते हो इनको vegetables आ चुके है इनके पास में ceramic pot का भी collection है बट थोड़े से delegated ceramic के pot से उनके वज़े से इनका जो price है थोड़ा जादा है अगर आपको ceramic pot का collection पसंद आया तो आप directly उनसे contact कर लीजिए इनके पास में आपको sample plants भी मिल जाते हैं लेकिन वो depend है उनके availability पे sample plant में सभी प्रकार के plants होते हैं बस size चोटा होता है लेकिन price भी बहुत ही कम होता है इनके पास में आपको seeds भी मिल जाती है इनके आपको पसंद आया होगा अच्छा लगा तो आप directly उनके आपी जाके विजिट करके plants भाई कर सकते हो otherwise उनके mobile नमबर पे पी आप उनसे contact कर सकते हो ये plant नसरी नागपूर में की है अगर आप ज़्यादा quantity में plants भाई करते हो तो आपको home delivery भी मिल जाएगी चलिए तो आज के लिए इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई नसरी के साथ उपर में जो सरकल दिये उस पे क्लिक किजिए और फिशेस इन प्लांट चैनल को सब्सक्राइब किजिए